हेलो एवरिवन वेल्कम टू स्टेडी ओफ एडुकेशन में सुक्धा त्रिवेदी आज आप लोगों के साथ फिर से करने वाले हूं जो की होने वाला है टीचिंग एप्टिट्यूट की उपर एज आ मॉक टेस्ट हम इसको परफॉर्म करने वाले हैं हिंदे इंग्लिश दोनों ही यह लेंग्वेज में हैं तो चलिए दोस्तों फटाफट से शुरुवात करते हैं अपने वीडियो की देखिए क कोशन आएंगे आपके सामने वन बाइवन वीडियो को पॉस्ट करके जो है आप खुद कोशन को अटेम्ट करने की कोशिश कीजिए चलिए और अपने इसको जरूर कमेंट बॉक्स में लिख करके बताईएगा चलिए रिखिए फर्स कोशन है तो रूल फॉर प्रेजेंटि प्रेजेंटेशन होता है वो कुछ रूल को फॉलो करते हुए आप करते हैं तो उन रूल के कॉम्बिनेशन को इन सभी में से क्या कहा जाता है यह आपको बताना है ठीक है तो होप आप लोगों के लिए ख्लियर होंगे ऑप्शन्स यह आपके ऑप्शन्स है मैथड आफटी इस कुछ देखते हैं हम धा कोठारी कमिशन रिपोर्ट ऑन एजुगदान दिया है वो इन सभी में से क्या है आपको यह बताना है ठीक है क्लियर है कोठारी कमिशन चलिए अब देखते हैं कौन-कौन से पॉइंट है यहां पर इंटरॉडक्शन ट्री लेंगवेश फॉर्म education for all दोस्तों introduction introducing three language formula उनका बहुत ही famous एक significant important कह सकते हैं point है जो गोठारी commission ने हमारे Indian education system में दिया है ठीक है आगे चलते हैं the single most factor in the beginning of the teaching career is ठीक है तो जब आप teaching career की शिरुवात करते हैं तो उसमें सबसे important factor कौन सा होता है आपका तो यहां पर दिया है meritorious economic record होना चाहिए आपका अगर आप एक teacher बनना चाहते हैं communication skill अच्छी होनी चाहिए या once personality and ability to relate to class and student होना चाहिए और organizing ability ठीक है दोस्तों एक अच्छा teacher बनने के लिए ज़रूरी है कि आपकी personality ऐसी हो और आप में कुछ ऐसी abilities हो जिसके कारण आप बच्चों से relate कर पाएं ठीक है बच्चों से जुड़ना बहुत जरूरी है बिना जुड़े उनसे आप एक अच्छी teacher नहीं बन सकते हैं तो इसका answer हो जाएगा option number C ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं hope आप लोग video को पॉस्ट करके खुदांसा दे रहे होंगे और दोस्तों अगर आप पहली पार हमारी चैनल से जुड़ रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं preparing teacher's ability to understand the learning behavior of student is a part of तो टीचरों की ability को prepare करना या चात्रों के सीखने के व्यवार को समझने के लिए शिक्षकों की शमता तयार करना मतलग की आप अगर एक बच्चे को समझना चाहते हैं उसके behavior को समझना चाहते हैं तो teacher को इन में से कुछ चीजे समझने पड़ेंगी तो वो क्या चीज है जो एक teacher को बच्चे को समझने के लिए पहले समझने पड़ेंगी ठीक है clear है रही में से क्या आप पड़ेंगे तो आप बच्चे की understanding बच्चा कैसा सोचता है कैसे सीखता है कैसे पड़ता है यह सब आप समझ जाएंगे ठीक है तो दोस्तो philosophy of education, psychology of education, sociology of education, जाहिर सी बात है दोस्तो psychology of education अगर आप पड़ेंगे तो उसमें age wise बताया होता है कि कि से इसके बच्चे किस तरीके से सीखते है कैसा उनका behavior होता है यह सब information वहाँ पर दी हुई होती है चलिए next देखते हैं हम देखे match the following है match the following में यहाँ पर आपको philosophers दिये हैं और उनकी philosophy के खास point दिये हुए है वो हमको match करना है ठीक है तो चलिए शिरुवात करते हैं हम लो important than any kind of book तो दोस्तों यहाँ पर सही option हो जाएगा आपका टेगोर का हो जाएगा child is more important विवेकानन जैसा कि आप जानते हैं विवेकानन इस टॉक अबाउट योगा तो भी का हो जाएगा यह फोर्थ विवेकानन टॉक अबाउट योगा महात्मा गांधी महात्मा गंधी बात करते हैं harmonious development of personality की और बुद्धा बुद्धा जो है doctrine of कर्मा दिये धर्मा नहीं doctrine of कर्मा ठीक है तो इस तरीके से आप इसको मैच कर सकते हैं तो टेगोर ने क्या बात किये child is more important than all kind of books विवेकानन बात करते हैं योगा is a method of education महात्मा गंधी हार्मोनियस development of personality and बुद्धा doctrine of कर्मा ओप दोस्तों questions आप लोगों को पसंद आ रहे होंगे आप लोगों के लिए helpful रहे होंगे questions चलिए next देखते हैं you feel that a particular instruction strategy is effective for teaching your subject but none of your colleagues agree with you what step will you take ठीक है तो आपको लगता है कि किसी particular subject को पढ़ाने के लिए एक particular teaching strategy ज्यादा effective है या आपने आपकी आपके experience में महसूस किया है पर आपके colleagues जो है आपके साथ ही जो है इस पर agree नहीं करते हैं तो आप इन में से क्या कदम उठाएंगे ठीक है तो look for the theoretical jurisdiction of the strategy strategy from the book on the instruction आप ये करेंगे leave them to do as they do like उन्हें उनकी हाल पर छोड़ देंगे वो करना चाहें इस strategy को अपनाना चाहें तो ठीक है नहीं तो कोई बात नहीं दोस्तों इसका सही option हो जाएगा क्या option number D that with cooperation of your colleague design action research to validate your choice of method next most expected immediate outcome of teaching is अगर आप teaching करते हैं तो सबसे अपेक्षित परिनाम उसका क्या होगा most expected outcome क्या outcome निकल करके क्या result निकल करके आता है जब आप teaching करते हैं तो hope आप लोगों ने options देख लिए होंगे direct answer बताने जा रही हूं आप लोगों को that is the change in the behavior of student in the desirable direction ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं next question है which of the following statement is not correct इन में से कौन सा correct नहीं है ठीक है तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हम परते चलते हैं a good communicator has command over a language तो यह तो सही बात हो गई आप अच्छे communicator तभी बन सकते हैं जब आपके पास आपने बहुत कुछ पढ़ रखा उपको लगातार पढ़ते रहे हैं ठीक है a good communicator has a good sense of humor हाई यह भी होता है अधिकतर होता है यह and a good communicator cannot be a good teacher तो क्या correct नहीं है आप से पूछा है तो दोस्तों option number a correct नहीं है मतलब कि आपका सही option क्या हो जाएगा option number a चलिए next चलते हैं next day two student in your class sing exceptionally well they develop mutual jealousy over this talent what step will you take to turn their jealousy into mutual appreciation ठीक है तो दो लोग बहुत अच्छा काते हैं आपकी class में और उनमें jealousy develop हो गई है तो आप इस jealousy को हटाने के लिए क्या करेंगे उनमें mutual appreciation लाने के लिए क्या करेंगे इन सभी options में से तो hope options आप लोगों को clear होंगे यह देखे तो call them call them together and tell them they are equally good give them joint responsibility to plan work towards a program item which is to be presented at a school function talk freely to each of them persuade them to learn from each other and talk freely to each of them and tell them to compete with each other तो दोस्तों सही option है option number B ठीक है that is the give them उनको joint responsibility एक साथ उनको लेकर के आए और उन्हें काम करने का मुखा दे एक साथ जिससे वो एक दुसरे को और अच्छे से समझ सकेंगे और एक दुसरे की skills को और बढ़ा सकेंगे ठीक है कई बार हम साथ में काम करते हैं तो हमें लोगों की अच्छी बाते पता पड़ती है उनका behavior समझ में आता है तो हमाई जैले सी होती है वो भी दूर हो जाती है चले ठीक है तो इसका answer क्या हो जाएगा आपका option number B ठीक है चले next question है हमारा a teacher as a true professional is अगर एक teacher true professional है एक सच्चे पैशेवर के रूप में इसमें से कौन सी quality होगी ठीक है यह आपको बताना है वो enthusiastic energetic excited रहेगा highly knowledgeable in his or her area of expertise रहेगा बहुत knowledge रहेगा अपने area का continuously grow grow in this area of knowledge and all of the above दोस्तों एक true professional की यह सभी quality हो जाएगी तो option number D जो है इसका सही answer होगा चलिए next है हमारा which of the following activities can help a teacher inculcate social and moral values among the students तो एक teacher इन में से कौन से activities करवाएगा इसके कारण अब बच्चों में social and moral values develop हो सकती है यह आप से पुछा जा रहा है यहाँ पर delivering lectures on value, showing TV program show करेगा involving student actively in co-curricular activities और observing religious festival तो इन में से दोस्तों अगर आपको social and moral values develop करने ही कभी भी students में तो social and moral values दोस्तों co-curricular activities हो गई जैसे games हो गया, community work हो गया वहाँ से develop होती है तो इसका सही answer क्या होगा option number C ठीक है तो hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो like, comment, share जरूर कीजेगा जल्दी मिलते हैं next video में तब तक के लिए best of luck, bye